हेलो दोस्तों, मैं हूं मिराज और आप देख रहे हैं मिराज एडिटर। तो दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार से एक अच्छा सा अपना फ़ोटो एडिट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और वीडियो में पूरे अंत तक बने रहिएगा। जैसा आप स्क्रीन पर यह फ़ोटो देख रहे हैं, मैं इसी प्रकार का फ़ोटो आपको एडिट करना इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो में पूरे अंत तक बने रहिए। और आ चुके हैं हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और शुरू करते हैं अपने वीडियो को। तो साथियों, फ़ोटो को एडिट करने से पहले सबसे पहले हम अपने उस फ़ोटो को ढूंढेंगे यानी सर्च करेंगे, जो कि हमारे फ़ोटो गैलरी में होता है या फिर किसी भी फाइल में हो सकता है। तो आ चुके हैं हम अपने फ़ोटो गैलरी में और उस फ़ोटो को यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैं इस फ़ोटो को सेलेक्ट कर रहा हूँ और इसको जो है शेयर पे क्लिक करेंगे और शेयर करने के बाद ऑप्शन यहाँ पर दिखेगा। उसके लिए हमारे पास स्नैपसीड, पिक्सार्ट और ये ऐप होना चाहिए। तो स्नैपसीड में हम इसको ओपन कर लेंगे। अब हमारा जो फ़ोटो है यह स्नैपसीड में ओपन हो चुका है। अब इसके लिए हम लोग टूल्स पे जाएंगे और टूल्स में से यहाँ पर हम ट्यून इमेज को सेलेक्ट करेंगे और ट्यून इमेज को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम ब्राइटनेस है, कंट्रास्ट है, इसको अपने हिसाब से रखेंगे। जैसे कि ब्राइटनेस को मैं यहाँ पर तेईस, उनतीस, इक्कीस, बीस आपके हिसाब से जितना आपके फ़ोटो को अच्छा लगे जचे आप उतना रख सकते हैं। तो और यहाँ पर एम्बियंस और हाईलाइट को भी अपने हिसाब से यहाँ पर मैनेज कर लेंगे। आप लोग फ़ोटो एडिट करते समय अपने हिसाब से इसको रखेंगे। मैं अपने फ़ोटो के हिसाब से यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके लेवल को आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। जैसा कि शैडो देख रहे हैं यहाँ पर इसका लेवल है उन्नीस है, मैं उन्नीस रखा हूँ। आप अपने फ़ोटो के हिसाब से रख सकते हैं। ब्राइटनेस है जो भी है। अब फिर हम लोग टूल्स पे जाएंगे और वहाँ से सेलेक्टिव को सेलेक्ट कर लेंगे और जहाँ भी हमारे फ़ोटो पे थोड़ा बहुत ब्राइटनेस बढ़ाना है तो उसको हम उस फ़ोटो के एरिया को हम लोग चयन करके वहाँ से बढ़ा सकते हैं ब्राइटनेस को। जैसा कि मैं यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग बढ़ा रहा हूँ, चेहरे पे थोड़ा सा लाइट आ जाएगा। और फिर टूल्स में जाएंगे और डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमको दो ऑप्शन मिलेगा, शार्पिंग और यहाँ पर स्ट्रक्चर। तो शार्पिंग को यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं इसके लेवल को थोड़ा थोड़ा बढ़ा रहा हूँ, जैसा कि छत्तीस, और स्ट्रक्चर को भी यहाँ पर इसके लेवल को मैं लगभग ग्यारह रख रहा हूँ। तो आप अपने हिसाब से इस लेवल को रख सकते हैं। तो वीडियो में पूरे धैर्य के साथ अंत तक बने रहिए और एक अच्छा सा फ़ोटो मैं आपको यहाँ पर एडिट करना सिखाऊंगा। फिर हम लोग पुनः टूल्स में जाएंगे और टूल्स में जाने के बाद हीलिंग को हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और जो भी रिंकल उंकल हमारे चेहरे पर जो भी कट ऑफ दिखेगा हम उसको सेलेक्ट करके थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे। तो ये हो गया। और उसके बाद हम लोग ओके पर क्लिक कर देंगे, जो कि आपको साइन का चिन्ह दिख रहा है। फिर पुनः हम लोग यहाँ पर टूल्स पे क्लिक करेंगे और उसके बाद फ़ोटो को अपने सेव कर देंगे। देखिए प्रिपेयरिंग फ़ोटो हमारा यहाँ पर हो रहा है। ट्यून इमेज सेलेक्टिव जो भी हम लोग इसमें एडिट किए हैं, बदलाव किए हैं, हीलिंग आप देख सकते हैं स्क्रीन पर लिख रहा है और फ़ोटो हमारा यहाँ पर पूरी तरह सेव हो चुका है। अब पुनः इसको हम लोग लाइट रूम में ओपन करेंगे। लाइट रूम ऐप आपके मोबाइल में होना चाहिए, उसके लिए फ़ोटो को अगर एडिट करना चाहते हैं तो। तो लाइट रूम में अब देखिए हमारा फ़ोटो यहाँ पर आ रहा है और फ़ोटो यहाँ पर हमारा जब ओपन हो जाएगा पूरी तरह तो हम इसको यहाँ पर उस फ़ोटो को लाइट रूम में ओपन करेंगे। तो अब यहाँ से हमारे पास एक पहले से फ़ोटो है जो कि इसमें थोड़ा बहुत सेटिंग लगाया गया है, जिसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करके इसकी सभी सेटिंग को कॉपी कर लेंगे। और इसको कॉपी करने के बाद उस अपने फ़ोटो पे जहाँ भी हम फ़ोटो अपना एडिट कर रहे हैं उस पर ले जाकर सभी सेटिंग को पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पर थ्री डॉट आपको ऊपर दिख रहा है कॉर्नर में, पेस्ट सेटिंग दिख रहा है, इस पर हम लोग इसको पेस्ट कर देंगे। अब हमारे फ़ोटो देखिए इस प्रकार से चेंज हो चुका है। उसके बाद नीचे देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन है, इसमें से हम कलर को सेलेक्ट करेंगे और टेम्प है, इसमें से एक एक को हम लोग अपने हिसाब से थोड़ा बहुत एडिट कर लेंगे। आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा, जितना कि फ़ोटो पे फ़ोटो आपका अच्छा दिखे उतना ही रखिएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें लेवल इसका घटाने और बढ़ाने पर देख रहे हैं फ़ोटो का जो है कलर चेंज हो रहा है यहाँ पर। तो इस प्रकार जो है आप भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। तो इसको करने के बाद इसको हम लोग अच्छे से सेलेक्ट करके और इसको डन कर देंगे और इसके बाद हम इसको शेयर टू कर देंगे। और यहाँ से जब शेयर करेंगे तो हमें एक और ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, जिस ऐप का नाम है यहाँ पर देख सकते हैं स्केच बुक। और इसमें स्केच बुक में हम इस ऐप को अपने मोबाइल में आप लोग पहले से इंस्टॉल करके रखिएगा, तभी जो है आप अपने फ़ोटो को यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। तो स्केच बुक में हम लोग आ चुके हैं और यहाँ पर ब्रश को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे ब्रश के ऑप्शन हैं। तो आप यहाँ पर स्मज का जो ये ऑप्शन दिख रहा है इसमें से एक ब्रश सेलेक्ट करेंगे और वहाँ से इसके साइज़ को हम अपने हिसाब से रख लेंगे और उस फ़ोटो पे ले जाकर हम यहाँ पर अब थोड़ा सा इस फ़ोटो को जूम कर लेंगे, रोटेट कर लेंगे। और रोटेट करने के बाद अपने फेस पे जहाँ भी थोड़ा बहुत शैडो छाया या जो भी धब्बा उब्बा होगा उसको हम लोग क्लीन करेंगे। तो आप देख सकते हैं जैसा कि स्क्रीन पर मैं ब्रश के माध्यम से यहाँ पर फ़ोटो में सुधार कर रहा हूँ या फिर क्लीन कर रहा हूँ। तो इस प्रकार से आप उस उस एरिया को, जगह को, फ़ोटो के उस एरिया को सेलेक्ट करना है जहाँ भी आपका चेहरे पर धब्बा उब्बा या जो भी है उसको आपको क्लीन करना हो। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर जिस प्रकार से मैं कर रहा हूँ आपको भी ऐसे ही फॉलो करते जाना है।
फ़ोटो को पूरा जूम करके हर एंगल से जो है उसको देख लेना है, चेक कर लेना है और सभी जगह जो है उस ब्रश का यूज करके अपने चेहरे का जो है यहाँ पर क्लीन करना है, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि स्केचबुक ऐप के माध्यम से इसकी सहायता से कितना अच्छा से हम फ़ोटो को यहाँ पर जो भी स्केच या धब्बे हैं उसको कितना बढ़िया क्लीन और स्मूथ यहाँ पर बना सकते हैं। तो इस प्रकार इस ऐप का प्रयोग करके आप भी अपने फ़ोटो पे जो भी चेहरे पर या किसी भी पार्ट पर इमेज के अगर कोई रिंकल है, स्क्रैच है, तो उसको आप एकदम स्मूथ बना सकते हैं। तो इस ऐप के माध्यम से हम फ़ोटो को केवल स्मूथनेस और इसमें जो है कर सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं और भी बेसिक इसमें ब्रश है, बेसिक वाला ब्रश यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और जो लिप्स है यानी जो होठ है हम उसके जो है थोड़ा सा उसका कलर चेंज कर सकते हैं। देख सकते हैं इसका कलर हम यहाँ पर चेंज कर रहे हैं। तो आप भी इस ऐप का प्रयोग करके आप अपने लिप्स को यहाँ पर आकर्षक और एकदम स्मूथ बना सकते हैं। तो देखते रहिए वीडियो में पूरे अंत तक बने रहिए। आज हम फ़ोटो को एकदम बढ़िया से आपको एडिट करना यहाँ पर सिखाते हैं। अब यहाँ से हम लोग इसका थोड़ा सा जो लेवल है ब्राइटनेस का, ओपेसिटी का, इसको थोड़ा बहुत अपने हिसाब से मैनेज कर लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं इसको जो है शेयर करेंगे पुनः एक नए ऐप में, और वो ऐप हमारे पास आ चुका है जिसका नाम है यहाँ पर। वो ऐप आपको पहले से अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके रखना पड़ेगा, फेस ऐप। और इस फेस ऐप में हम लोग आ चुके हैं। फ़ोटो हमारा यहाँ पर लोडिंग हो, हो रहा है। स्केचबुक ऐप से हम वहाँ से फ़ोटो को अपना पूरा सुधार करने के बाद से ओपन करके सीधा उसको शेयर करते हैं तो सीधा हमारा जो है इस ऐप में आकर फेस ऐप में लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम ले रहा है। लोडिंग हो जाने के बाद हम पुनः इसको फ़ोटो को जो है इसमें आपको एडिट करना सिखाएंगे। तो वीडियो में थोड़ा सा वेट कर सकते हैं आप लोग। तो हमारा वीडियो जो है फेस ऐप में यहाँ पर ओपन हो चुका है, ये जो है फ़ोटो है। तो अपने फ़ोटो को वहाँ से शेयर करने के बाद हम फेस ऐप में अपने फ़ोटो को ओपन कर लेंगे। तो फ़ोटो लोडिंग होने में थोड़ा सा समय लेगा, तो थोड़ा सा वेट करेंगे।
फ़ोटो फेस ऐप में यहाँ पर लोड हो रहा है। तो हमारा फ़ोटो फेस ऐप में लोड हो चुका है और यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं फेस में। अब इसमें से कोई भी एक बढ़िया सा हम यहाँ पर सेलेक्ट करके यूज़ करेंगे। आप इसमें देख सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे इसमें से सेलेक्ट करके उस इफ़ेक्ट को यहाँ पर लगा देंगे और चेंज फ़ोटो पर क्लिक कर देंगे। तो प्रोसेसिंग फ़ोटो हो रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। थोड़ा सा वक्त लगेगा, थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे। किसी भी फेस को अगर उसके इफ़ेक्ट को हम यहाँ पर बदलेंगे तो थोड़ा सा चेंज होने में टाइम लेगा अप्लाई करने पर। तो यहाँ पर नीचे देख सकते हैं इरेज का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ से हम किसी भी पार्ट को यहाँ पर इरेज कर सकते हैं। यहाँ पर आपने देखा कि दूसरा जो फ़ोटो है यहाँ पर ले आकर क्रॉप करके ऐड किया गया है और इसको पेंट के माध्यम से उसको जो हम लोग नया फ़ोटो लगाए हैं और जो पहले का पुराना फ़ोटो है दोनों को एक दूसरे में मैनेज करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इरेज के माध्यम से ये जो टूल्स हैं इस सब का प्रयोग हम करके फ़ोटो को एकदम बढ़िया से एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इरेज और पेंट जो टूल्स है इसका प्रयोग कर रहे हैं और इसका प्रयोग करने के बाद इसको जो है हम अंत में अप्लाई कर देंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा जो फ़ोटो है इरेज और पेंट जो टूल्स है इसके माध्यम से फेस ऐप में बढ़िया से एकदम एडिट हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पर एक देख सकते हैं और भी ऑप्शन दिख रहे हैं नीचे, तो इसमें से हम इस फ़ोटो को अब यहाँ पर सेव कर लेंगे। अब सक्सेसफुली जो है हमारा फ़ोटो सेव हो चुका है। अब इसको जो है शेयर करेंगे अदर पे, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। और इसको शेयर करने के बाद हम इसे जो है पिक्स आर्ट में ओपन कर लेंगे। तो हमारा फ़ोटो जो है पिक्स आर्ट में अब ओपन हो रहा है और ये हमारा फ़ोटो ओपन हो चुका है। और यहाँ पर नीचे टूल्स दिया गया है, टूल्स में जाएंगे और वहाँ से रिसाइज इमेज को सेलेक्ट करेंगे और जो हमारे इमेज का साइज़ है उसको हम यहाँ पर तेईस छाछठ रख लेंगे और उसके बाद से फिर हम इसको जो पुनः क्रॉप कर लेंगे। जो नीचे फेस ऐप का जो दिख रहा था, जो ऐप का लोगो था, उसको जो है हम वाटर मार्क को हटा लेंगे और यहाँ से इफेक्ट भी लगा सकते हैं, कलर इसका चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कलर यहाँ पे आप अपनी इच्छा अनुसार जो है इसका कलर, कोई भी कलर यहाँ पर लगा सकते हैं।
तो कलर आप अपनी इच्छा अनुसार जो अच्छा लगे, जो भी फ़ोटो में अच्छा दिखे उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद पुनः यहाँ पर दिख रहा है आपको और भी बहुत सारे टूल्स है, इसका प्रयोग करके आप चाहें तो अपना यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैनुअल देख रहे हैं, मैनुअल में सेलेक्ट करके आप थोड़ा बहुत इसमें एडिटिंग कर सकते हैं, जैसा कि मैं यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। तो यह फ़ोटो हमारा बनके तैयार हो चुका है। और यहाँ पर स्मूथ है, फेस फिक्स है, बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन टूल्स है, जिसका प्रयोग करके आप फ़ोटो को यहाँ पर अमाउंट दिया गया है, अमाउंट को भी आप अपने हिसाब से इसका लेवल घटा बढ़ा सकते हैं, अपने फ़ोटो में चेंजिंग दिखा सकते हैं। तो ये हमारा फ़ोटो रहा, देख सकते हैं गैलरी में सेव हो चुका है। अब इसको जो है हम पिंस पे क्लिक करेंगे। इसमें से हम पहले से कुछ जो है पीएनजी फाइल रखे हुए हैं, उसमें से इनको जो है सेलेक्ट करके वहाँ पर ओपन करेंगे। ये पीएनजी फाइल है, ये आप लोग भी पहले से डाउनलोड करके अपने फाइल में रख सकते हैं और इसको लाकर इसमें कहीं भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये जो है पीएनजी फाइल देखिए मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। ओपेसिटी इसका आप जितना चाहें इसका घटा बटा बढ़ा सकते हैं, मतलब कितना गाढ़ा दिखेगा और कितना फीका दिखेगा, जिसे हम ओपेसिटी बोलते हैं। ये सेव हो चुका है। अब दूसरा हम लोग यहाँ पर एक और पीएनजी फाइल यहाँ पर लाएंगे, जैसे कि अम्ब्रेला छत्ता है, ये बहुत सारे पीएनजी फाइल है, आपको पहले से डाउनलोड करके अपने मोबाइल में रखने होंगे। तो इसको हम लगा देंगे, जैसा कि लगेगा कि ये हमारे हाथ में है, गुलाब का फूल है। देख सकते हैं इरेज करके जो बीच का पार्ट है इरेज कर देंगे तो ऐसा लगेगा कि हमारे हाथ के नीचे यानी हाथ में पकड़ा हुआ है। तो इस प्रकार से आप अपने फ़ोटो को बहुत ही शानदार और आकर्षक एडिट कर सकते हैं। और इसको देखिए यहाँ पर रिस्टोर जो टूल्स है, रिस्टोर और इरेज का प्रयोग करके आप यहाँ पर अपने फ़ोटो को इसको रोटेट भी कर सकते हैं जितना एंगल पे चाहें। उसके बाद हम यहाँ पर और भी टूल्स है, ड्रॉ, इसको सेलेक्ट करेंगे और ड्रॉ को सेलेक्ट करने के बाद इस फ़ोटो को जो है हम यहाँ पर सेव कर लेंगे। तो हमारा फ़ोटो अब सेव हो चुका है। तो साथियों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।